किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। गन्ने की रिंग पिट डिगर मशीन है, ये आधुनिक तकनीक पर है। इसमें बेल्ट आपने देखा होगा नहीं लगी हुई है, बल्कि गियर पर आधारित है। इसमें वाइब्रेशन कम है और गहराई जो गड्ढे की तीस सेंटीमीटर हो जाती है। गड्ढों की जो चौड़ाई है वो पचहत्तर सेंटीमीटर इससे बनती है। पिट से जो पिट की दूरी है वह छः फीट है और लाइन में अगर हम बात करें तो साढ़े चार फीट की दूरी रखनी चाहिए। इस तरीके से 26 स्क्वायर फीट लगभग गड्ढे में दूरी आती है और एक एकड़ में आप सोलह सौ छिहत्तर गड्ढे बना सकते हैं। चौड़ाई आपको मैंने बताया पचहत्तर सेंटीमीटर यानी ढाई फीट की चौड़ाई है। सिंगल बड के टुकड़े, आठ टुकड़े आप इसमें डालें। लेकिन इसको डालने से पहले खेत की जो आखिरी जुताई है उस पर ट्राइकोडर्मा पाँच किलोग्राम एक कुंतल गोबर की खाद में मिलाकर डालें। एक बार एम बी प्लाऊ से खेत की जुताई ज़रूर करें, गहरी जुताई करें। गहरी जुताई से ये जो डिगर है आसानी से खुदाई कर पाएगा, इसमें बोल्डर नहीं निकलेंगे, जिससे जब आप गन्ने के टुकड़े डाल करके दो अंगुल मिट्टी से ढकेंगे तो उस समय एरेशन बेहतर रहेगा। मैंने जैसा कि बताया एक पिट में आठ गन्ने के सिंगल बड के टुकड़े डालें और आठ से दस महीना पुराना जो गन्ना हो उसको लें, ऊपर का हिस्सा बीज के रूप में प्रयोग करें, जिससे जमाव आपका बेहतर होगा। किसान भाई, इस मशीन से एक घंटे में एक एकड़ के सारे गड्ढे आप बना सकते हैं। नॉर्मली अगर बुआई करते हैं उससे काफ़ी कम इसकी कास्ट हो जाती है। रिंग पिट से गन्ना बोने का काफ़ी फ़ायदा है कि आप पेड़ी कई सालों तक ले सकते हैं। एक पिट में 120 ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट डालें और 30 ग्राम यूरिया, 30 ग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास डालें और ये कोशिश करें कि 5 ग्राम रेजेंट डाल दें या कोई और भूमि शोधन रसायन डाल सकते हैं। इसके साथ में 12 ग्राम जिंक या 11 का कॉम्प्लेक्स एक पेट में गन्ना बोने से पहले आप डाल सकते हैं, जिससे जो खाद है वो काफ़ी मिल जाएगी। और एक एकड़ में 40 कुंतल गोबर की सड़ी खाद डालें और एक बैग सिंगल सुपर फास्फेट, एक बैग यूरिया और 25 किलोग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास जुताई के समय भी डाल दें, ताकि खेत में ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनकी उपलब्धता पिट के अलावा भी बनी रहे, क्योंकि बाद में जब गन्ना निकलता है तो जड़ें बाहर तक निकलती हैं और उनको पोषण की आवश्यकता पड़ती है। इन पिटों को नाले से आप जोड़ दें। नाले से जोड़ने से ये फ़ायदा होगा कि जब पानी आप लगाएंगे तो एक गहराई तक पानी लगेगा, उथला पानी लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा। पिट से फ़ायदा ये है कि अगर एक पिट में आप आठ सिंगल बड के टुकड़े डालते हैं और 40 गन्ने या 30 गन्ने आप लेते हैं तो एवरेज साठ साठ किलो गन्ना एक पिट से आपको मिल पाएगा। यहाँ पर हमने आपको दिखाया है। इससे आपकी जो पैदावार है वो 900 कुंतल तक एकड़ में ले जा सकती है, हज़ार कुंतल तक ले जा सकती है, 700 से लेकर हज़ार कुंतल तक ले जा सकती है। अगर इस तरीके के आप प्लाट को स्थापित कर पाते हैं। समय समय पर निराई गुड़ाई अवश्य करें और साथ ही में ये ध्यान रखें कि अगर इसमें आप स्प्रे करते हैं एन पी के अठारह अठारह का, उन्नीस उन्नीस का, इससे इसकी बढ़वार खासतौर से जो रिंग पिट से गन्ना हम लगाते हैं बहुत होती है। किसान भाई रिंग पिट का गन्ना गिरता नहीं है, कई बार इसकी पेड़ी दी जा सकती है। जो पिट होता है उसके चारों तरफ निराई गुड़ाई की जा सकती है। बुआई के समय लागत हमारी जो ट्रेंच है उससे इसकी ज़्यादा आती है, लेकिन उसके बाद उतनी लागत ना पेड़ी में रहती है और ना ही आगे पौधे में रहती है। रिंग पिट का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है कि अगर आप इसको मेंटेन रखें, करीब चार पेड़ी तक इसे ले जा सकती हैं। जब भी चाहें तो आप गैप फिलिंग भी कर सकते हैं और चाहे पेड़ी हो चाहे पौधा, उसके साथ में आप सफसली खेती भी कर सकते हैं। और इसमें कमी यह है कि मैनुअल काम चूँकि काफ़ी रहता है, तो इससे लागत थोड़ी बढ़ती है। मैनुअल कार्य करना पड़ता है जिससे थोड़ी लागत शुरुआत में ज़्यादा रहती है। आठ बड से ज़्यादा सिंगल बड के टुकड़े न डालें, नहीं तो बीज की लागत इस विधि में बढ़ने की संभावना किसान भाइयों रहती है। और ये ज़रूर ध्यान रखें कि जब ये पौधे छोटे रहते हैं उस समय इसकी निराई गुड़ाई जो पिट है उसकी ज़रूर करें। जो बीज का स्थान है उसकी गुड़ाई करें इस वजह से ताकि जब मिट्टी आपको चढ़ानी हो तो मिट्टी भुरभुरी आपको मिल पाए और बोल्डर्स ना हो। दूसरा जो ध्यान रखना है, पिट को पहले वर्ष केवल बराबर करें ताकि पेंडी आप कई बार ले सकें, ज़्यादा मिट्टी ना चढ़ाएँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।